शनिवार की दोपर लोगों में चर्चाएं चली कि शिव मंदीरों में नंदी गंड पानी एवं दूद पी रहे हैं जिसके चलते मंदीरों में मूर्तियों को पानी पिलाने के लिए भीड लगने लगी एवं मंदीरों में देवी देवताओं को पानी पिलाने के लिए होड लगने लगी शनिवार की दोपर अचानक सोशल मीडिया पर कुछ वीडियो वाइरल हुआ जिसमें प्रचारित किया गया कि भगवान नंदी की प्रतीमा पानी और दूत पी रही है इसी चर्चा के चलते उनके शिव मंदीरों में लोग भगवान नंदी को पानी पिलाने के लिए एकत्रित होने लगे एवं लोग अपने घरों से पानी का लोटा लेकर मंदीर पहुशने लगे इसे लोगों की आस्ता कहें या भ्रहम शोशल मिडिया पर इस तरह की बातों को लेकर एवं अपने हातों से पानी पिलाने के वीडियो अपलोड करने लगे जिसे देखते ही देखते हर छोटे से छोटे गाउं में यह चर्चा फैल गई एवं लोग मंदीरों में पहुश कर देवी देताओं की मुर्तियों को पानी पिलाने का प्रयास करने लगे आईए देखते हैं इसी चर्चा को हमारे उन सम्वादाता दिनेज दसुन्धी की रिपोट सनिवार की दोपर सभी जगह पर इसी चर्चा चली है कि मंदीरों में नंदीगंट में सवालि या जाती है दूध और पानी पि रहें इसी कि चलते मंदीरों में भींट लगई है वा लोग मंदीगंट को पानी पिलाने के लिए फ़ार के या हम लोगों को पता चला है भाहर सामें पोन आया था 12 बचकर 30 मिनट पर के खरवोन में कुंदा नदी की तरड़ पर नंदी पानी पी रहा है तो वैसे ईन में भी जानकरी लगी और हम लोगों ने यहां पर नंदी भाराज को पानी पिला तो वह कर चम्मच से पानी पी रहे हैं अहीं पिला रहें उन से बराद करते हीं की ऐसा में dolory को पानी होगे वगले नाट पाते इंडि नी द्वारा पानी ठीलिया को यह चर्चा किसे मालूं काぎS मोबाइल पे देखा हुएसर में भागती आई, करोरी भरके जल लखे आई, और मैंने नन्दी जी को पिलाया, आप ने पानी पिलाया, सबसे पहले में नहीं पानी पिलाया था, मुझे कुक्षी से फोन आया था, मेरी वेहन का, कि भुले ना पानी पी रहे हैं, तो में खुद पानी पिलाने के लिए लोग मंदीर पहुचने लगे हैं तनिवार की दोफार एक अफ़ा कहें या चर्चा चली कि शिव मंदीरों में नंदी शिव की सवारी जो नंदी होती है वो डूद और पानी पी रहे हैं इसके चलते उनके मंदीरों में शिव मंदीरों में भीड लग कि बिए है और लोग वहान को पानी और दूड़ पिलाने के लिए हैं हम देखते हैं कि हुआ कि क्या हो रहा है का कि ऑम हाँ फ्रुल Μ유istas on आपने पिला है तो पी रहे पानी आपने पिला है दूसरे भगवान पानी पी रहे हैं इसी के चलते मंदिरों में अब भी लगने लगी है और हर मंदिर हर श्यू मंदिर में इस तरह का आलम हो गया है सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें